नमस्कार दोस्तों, welcome to our YouTube channel. Madhya Pradesh प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा की यह दूसरी सीरीज है जिसमें हम आगे के पंद्रह क्वेश्चन डिस्कस करेंगे बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र के। अगर आपने पहली वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाके पहली वीडियो भी देख सकते हैं, उसमें भी हमने काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन डिस्कस करे थे। स्टार्ट करते हैं न्यू क्वेश्चन को, और ये क्वेश्चन हम जो डिस्कस कर रहे हैं ये अग्रवाल एग्जाम कार्ड की बुक है, उसमें से ये क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। यदि आप प्रैक्टिस के लिए एक मॉक टेस्ट वाली बुक है इनकी और एक कंप्लीट स्टडी वाली है। प्रैक्टिस के लिए आप चाहें तो मॉक टेस्ट वाली बुक परचेस कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और एक कंप्लीट स्टडी वाली भी है, अगर आपको कंप्लीट स्टडी मटेरियल वाली बुक चाहिए तो वह भी आप ले सकते हैं। स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन से। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, एक शिक्षिका अपने विद्यार्थियों में घोषणात्मक ज्ञान का आकलन करना चाहती है। थोड़ा सा इसको बड़ा करेंगे। एक शिक्षिका अपने विद्यार्थियों के घोषणात्मक ज्ञान का आकलन करना चाहती है। निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न इस उद्देश्य के लिए उपयुक्त है? देखिए यहाँ पर बात चल रही है घोषणात्मक ज्ञान की। तीन प्रकार के ज्ञान होते हैं या और भी प्रकार होते हैं, लेकिन मेन तीन प्रकार चलते हैं, जिसमें से एक तो यहाँ पर देख रखा है घोषणात्मक, एक जो होता है वो होता है स्पष्ट, और एक होता है आपका प्रक्रियात्मक। ठीक, घोषणात्मक ज्ञान जो होता है वह रट कर या याद करके प्राप्त किया जाता है। स्पष्ट ज्ञान जो होता है वो सैद्धांतिक ज्ञान होता है, और प्रक्रियात्मक ज्ञान जो होता है वो कौशल आधारित होता है। ठीक है, ये तीन प्रकार के ज्ञान हो गए। अब इन्हीं पे आधारित हमें इसका आंसर देना है। एक केक कैसे तैयार किया जाता है, ये क्या हो गया, केक बनाने का एक नियम होता है कि केक को इस प्रकार तैयार किया जाता है। ऊबड़ खाबड़ इलाके में साइकिल को कैसे संतुलित करें, यह आपके कौशल पर निर्भर करेगा कि ऊबड़ खाबड़ यात्रा पर, ऊबड़ खाबड़ जो इलाका है या जो रास्ता है वहाँ पर आप साइकिल को कैसे संतुलित कर सकते हैं। आयतन की गणना का सूत्र क्या है? किसी भी चीज़ का आयतन निकालने के लिए एक फिक्स सूत्र होता है। जैसे हम जो घनाभ होता है, घनाभ का आयतन लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई आपने पढ़ा होगा। बेलन का आयतन पाई आर स्क्वायर एच. तो आयतन ज्ञात करने का एक निर्धारित सूत्र है जिसे याद किया जाता है, रटा जाता है। गेहूं के रोपण के लिए मिट्टी तैयार करने की प्रक्रिया क्या है? ये एक सिद्धांतिक आधारित प्रश्न है। यहाँ पे फिक्स होता है कि आपको गेहूं लगाना है तो उसके लिए आपको मिट्टी कैसे तैयार करना चाहिए। अब हमें यहाँ पर बताना था घोषणात्मक ज्ञान के बारे में। घोषणात्मक ज्ञान के लिए सही आंसर क्या रहेगा? आयतन की गणना का सूत्र क्या है? क्योंकि घोषणात्मक ज्ञान में चीज़ों को रटकर याद करके तैयार की जाती है। साइकिल को संतुलित करना ये आपका प्रक्रियात्मक ज्ञान के अंदर आएगा, इसमें कौशल की आवश्यकता होगी। एक केक कैसे तैयार किया जाता है या गेहूँ के रोपण के लिए मिट्टी को कैसे तैयार करना है, यह स्पष्ट ज्ञान है जिसमें कुछ सिद्धांत या नियम चलते हैं। तो राइट आंसर रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, आयतन की गणना का सूत्र क्या है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, उस प्रश्न की पहचान करें जो मूल्यांकन के कौशल का परीक्षण करता है। मूल्यांकन के कौशल का परीक्षण कौन सा प्रश्न कर रहा है? देखिए, आज आप जो पुस्तकें पढ़ते हैं वे ऋग्वेद से किस प्रकार भिन्न हैं? ठीक है, पुरातत्व को परिभाषित कीजिए। हड़प्पा सभ्यता के लोग औजार बनाने के लिए किन धातुओं का प्रयोग करते थे? हड़प्पा सभ्यता स्थल की खोज कब की गई थी? देखो, अगर हम इन तीनों ऑप्शन की बात करें तो इसमें परिभाषा दी जा रही है जो कि एक रटा हुआ ज्ञान होता है। किन धातुओं का प्रयोग करते थे ये भी एक, इसका एक ही उत्तर रहेगा कि तांबा, कांसा, टिन मिलाकर जो भी वो धातु बनाते थे। स्थल की खोज कब की गई थी, इसका भी वन वर्ड में आंसर रहेगा। लेकिन ये वाला जो ऑप्शन है आपका कि आज की जो पुस्तक हम पढ़ते हैं वह ऋग्वेद से किस प्रकार भिन्न है, इसमें बच्चे की आलोचनात्मक चिंतन का विकास होगा। Right answer option number A रहेगा। क्वेश्चन नंबर 18 है, किस तरह के प्रश्न पूछकर बच्चों में समालोचनात्मक सोच को बढ़ावा दिया जा सकता है? <coughs> ऑप्शन नंबर फर्स्ट है, वन अधिकार अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? त्रिभुज के तीनों कोणों का योग क्या होता है? पृथ्वी के वायुमंडल को विभिन्न परतों में, सॉरी, पृथ्वी के वायुमंडल की विभिन्न परतों के नाम लिखिए। बीजों को अंकुरण के लिए हवा की आवश्यकता होती है, सिद्ध करने के लिए एक प्रयोग की रूपरेखा तैयार कीजिए। समालोचनात्मक सोच, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं क्रिटिकल थिंकिंग। तो क्रिटिकल थिंकिंग को बढ़ाने के लिए आप खुद ही समझ सकते हैं कि इनमें से कौन सा ऑप्शन बेस्ट रहेगा। इसका वन वर्ड में आंसर रहेगा, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी, वन वर्ड है। विभिन्न परतों के नाम, यहाँ पर जो आपकी क्षोभ मंडल, समताप मंडल, <coughs> आयन मंडल जो परतें होती हैं उनके आप नाम लिख दोगे। Right answer option number D रहेगा। इसमें बच्चा एक रूपरेखा तैयार करेगा कि अंकुरण के लिए हवा की आवश्यकता क्यों होती है, इससे बच्चे की क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप होगी। क्वेश्चन नंबर 19 है, सुविधाहीन और वंचित समूहों के शिक्षार्थियों को संबोधित करने के लिए एक शिक्षक को क्या करना चाहिए?
कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनके पास पर्याप्त सुविधाएँ नहीं हैं, जैसे हम गवर्नमेंट स्कूलों में देखते हैं या कुछ प्राइवेट स्कूलों में भी ऐसे बच्चे आ जाते हैं जिनके पास प्रॉपर स्टडी मटेरियल नहीं होता है। कुछ वंचित समूह होते हैं जो मुख्य धारा से वंचित रह जाते हैं, वहाँ तक उन पर संसाधन नहीं पहुँच पाते, तो उनके लिए एक शिक्षक क्या करेगा? सभी छात्रों में अपनेपन की भावना को बढ़ावा देना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी, छात्रों की कमजोरी को सबके सामने उजागर करना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी, इन छात्रों को एक अलग संकाय ही में पढ़ाना चाहिए। ऑप्शन नंबर डी, सभी छात्रों के लिए मानकीकृत पाठ्यक्रम का प्रयोग करना चाहिए। सभी छात्रों के लिए एक प्रकार का पाठ्यक्रम हम नहीं लगा सकते क्योंकि यहाँ पर बच्चे कुछ वंचित समूह के भी हैं, हो सकता है जिन्होंने कभी किताब ही ना देखी हो। एक अलग संकाय में ही पढ़ाना चाहिए। अलग संख्याएं, अलग संकाय में अगर इन बच्चों को पढ़ाएंगे तो और जो बच्चे हैं उनसे ये बच्चे अलग हो जाएंगे, बिछड़ जाएंगे या उनसे हट जाएंगे, इनका एक अगल वर्ग बन जाएगा। तो हमें ये भी नहीं करना। किसी की भी कमजोरी को सबके सामने उजागर तो करना ही नहीं है। तो right answer option number A रहेगा, सभी छात्रों में अपनेपन की भावना को बढ़ावा देना चाहिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, विविध पृष्ठभूमि के बच्चों को सिखाने की सुविधा के लिए शिक्षक द्वारा का पालन किया जाना चाहिए। विविध पृष्ठभूमि वाले बच्चे, ये भी वही आ गया कि अलग-अलग बैकग्राउंड वाले बच्चे हैं। मानकीकृत पाठ्यक्रम, पाठ्य पुस्तक केंद्रित शिक्षा शास्त्र, विभेदित निर्देशात्मक शैलियाँ, योगात्मक मूल्यांकन। देखो, अगर बच्चे विभिन्न पृष्ठभूमि वाले हैं तो शिक्षक विभेदित निर्देशात्मक शैलियाँ का प्रयोग करेगा, यानी अलग-अलग प्रकार से बच्चों को समझाएगा, जो भी आपकी थ्योरी हो सकती है या जो भी बच्चे पाठ हो सकता है। Right answer option number C. Question number twenty one, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प दी गई दिव्यांगता और संबंधित छात्रों के समावेशन हेतु यथोचित संयोजन रणनीति का सही युग्म है? देखो, एक दिव्यांगता यहाँ पर दे रखी है, लेखन वैकल्य, पठन वैकल्य, गतिमान दिव्यांगता और दृश्य बाधित। इसके लिए शिक्षक क्या करेगा? लेखन वैकल्य क्या होता है? बच्चे को लिखने में समस्या होती है जिसे हम बोलते हैं, ये डिसग्राफिया का प्रकार है। पठन वैकल्प, वैकल्प जो होती है वो डिसलेक्सिया होती है, और गतिमान दिव्यांगता लोकोमोटर डिसेबिलिटी होती है। दृश्य बाधित ब्लाइंडनेस हो सकती है, अल्प, अल्प दृष्टि वगैरह, ये सारी चीजें आपकी दृष्टि बाधित के अंदर आ जाएगी। दृष्टि बाधित जिसको हम सामान्य भाषा में बोल देते हैं।
अब जिसको लिखने में समस्या है उसको क्या करेंगे, बिना रेखाओं वाली कार्य पुस्तिका पर लेखन कार्य कराएंगे। या बिना रेखाओं वाली कार्य पुस्तक का मतलब आपका जो ए फोर साइज का पेज होता है जिसमें कोई लाइनें नहीं होती, एकदम बिल्कुल प्लेन पेज पे लिखवाएंगे। जिसको लिखने में दिक्कत है उसको प्लेन पेज तो हम देंगे नहीं, उसको तो हम आकृति वाली या जिनमें पहले से ही लाइनें खींची हों, अक्षरों के ऊपर पेन फेरने वाली ऐसी किताबें देंगे। जिसको पढ़ने में दिक्कत है उसको आप बड़े और छोटे अक्षरों को मिश्रित करके लिख पढ़ने को देना। जिसको पढ़ने में दिक्कत है उसको बड़े अक्षर देंगे और एक जैसे अक्षर देखने से बचेंगे, अलग-अलग प्रकार के अक्षर देंगे। जैसे अगर पढ़ने में दिक्कत है तो हम उसको पहले बी के महत्व बताएंगे, बी क्या होता है, फिर डी क्या होता है ये बताएंगे, फिर तब जाकर दोनों को हम साथ में देंगे। ठीक है, ऐसा नहीं है कि डायरेक्ट आपने उसके सामने बी, डी, पी और क्यू चारों एक साथ रख दिए सामने, उसको पढ़ने में पहले ही समस्या है, वो इनको कैसे समझेगा। गतिमान दिव्यांगता, जिसको लोकोमोटर डिसेबिलिटी है, जो सही से चल नहीं पा रहा है, उसकी कक्षाओं को भूतल पर कक्षाओं का प्रावधान, ये बिल्कुल ठीक हो सकता है। जिसको देखने में समस्या है उसके संचार के लिए सांकेतिक भाषा का प्रयोग करना। जिसे सही से दिख ही नहीं रहा उसको आप संकेत दोगे तो वो कैसे समझेगा। दृष्टिबाधित के लिए स्पर्श वाली चीज़ें चलती हैं कि वह टच करके समझे, या उनके कान बड़े अच्छे होते हैं, वो अपनी जो श्रवण इंद्रियां हैं उनको अच्छे से विकसित कर लेते हैं, तो उनके सामने ऐसी जगह पर उन्हें बैठाओ जहाँ पर उनके पास आवाज़ स्पष्ट रूप से आए, या उनके सामने हम स्पष्ट शब्दों को बोले ताकि वह सही तरीके से सुन सकें, और उन्हें टच करने, जो स्पर्श करने वाली चीज़ें होती हैं उस हिसाब से उन्हें पढ़ाना चाहिए। तो राइट आंसर इसका रहेगा ऑप्शन नंबर सी, कि गतिमान दिव्यांगता वाले हैं उनकी कक्षाओं को भूतल पर प्रावधान, भूतल पर चलाने का प्रावधान, ये सबसे बेस्ट लग रहा है, तो ये सही रणनीति रहेगी। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प दी गई विशिष्ट अधिगम वरीयता वाले विद्यार्थियों के समावेशन हेतु यथोचित संयोजन रणनीति का सही युग्म है? विशिष्ट अधिगम वरीयता, विशिष्ट अधिगम वरीयता मतलब स्पेशल लर्निंग नीड्स। ठीक है, कुछ बच्चे हैं जिनको पढ़ाने के लिए आपको कुछ अलग प्रकार की चीज़ें देना है, तो आप कौन सी रणनीति का प्रयोग करोगे? श्रवणात्मक, दृश्यात्मक, गति संवेदी या स्पर्शनीय। देखिए इनको हम समझ लेते हैं कि क्वेश्चन के ऑप्शन समझ में आना जरूरी है। अगर आप ऑप्शन समझ गए तो फिर आप आंसर टिक कर दोगे। यहाँ पर हम बहुत धीरे-धीरे समझते हुए चल रहे हैं, लेकिन एक बार यदि आप इन क्वेश्चन को पकड़ लोगे तो आप बहुत ही आसानी से सारे क्वेश्चन को लगा पाओगे। श्रवणात्मक लिखित कार्य के आधार पर मूल्यांकन, दृश्यात्मक मुख्य रूप से व्याख्यान के माध्यम से वितरित विषय वस्तु, गति संवेदी निष्क्रिय सुनने की अपेक्षा करें, स्पर्शनीय अधिगम के लिए हाथों द्वारा करके अनुभव। इसको मिटा देते हैं थोड़ा सा।
देखो ऑप्शन नंबर सी भी सही लग रहा है और ऑप्शन नंबर डी भी सही लग रहा है। <clears throat> ये दोनों गलत हैं। श्रवणात्मक, इसमें बस टीचर बोलता रहेगा, बच्चे लिखते रहेंगे, तो ये तो हम नहीं देंगे, इससे तो वो बोर हो जाएंगे। और स्पेशल लर्निंग वाले बच्चे हैं, इन्हें तो कुछ अलग से ही सिखाना पड़ेगा। दृश्यात्मक, जिसमें ओनली व्याख्यान दिया जा रहा है, तो सिर्फ व्याख्यान या लेक्चर देने से भी बच्चे नहीं सीखते। गति संवेदी ठीक है और स्पर्शनीय भी ठीक है, इन दोनों में से हमें और अच्छा लगाना है। गति संवेदी में बच्चे क्या करेंगे कि सुनने की अपेक्षा खुद करके देखेंगे, और स्पर्शनीय में अधिगम के लिए हाथों द्वारा करके अनुभव, बच्चे खुद अनुभव करके सीखेंगे। तो इन दोनों में भी जो हमें ज़्यादा सही लग रहा है वह ऑप्शन नंबर डी रहेगा। तो right answer option number D रहेगा इसका, स्पर्शनीय अधिगम के लिए हाथों द्वारा करके अनुभव। तीन एच मुझे यहाँ पर याद आते हैं, तीन एच याद रखना यहाँ पर आप, हेड, हैंड, हार्ट, ठीक है। बच्चा हेड, हैंड और हार्ट इन तीनों से, इन तीनों चीज़ों से सीखता है। तो हमें बच्चे के लिए इस प्रकार की अधिगम रणनीतियाँ बनाना है जिसमें बच्चे का मस्तिष्क, बच्चे के हाथ और बच्चे का मन तीनों लगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, बच्चे किस तरह सीखते हैं? पढ़कर, सुनकर, देखकर या क्रिया करके? तो हमने देख रखा है कि बच्चे पढ़कर भी सीखते हैं, सुनकर भी सीखते हैं, देखकर भी सीखते हैं और खुद करके भी सीखते हैं। Option number D correct answer हो जाएगा, first, second, third, fourth. Question number twenty four, छात्रों को समस्या समाधान कौशल को बढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी एक अच्छी रणनीति है? समस्या समाधान कौशल बच्चों का बढ़ाना है, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल जो है उसको डेवलप करना है। ऑप्शन नंबर ए, ऐसी परिस्थितियां बनाएं जिनमें ज्ञान के अनुप्रयोग की मांग हो, ज्ञान का अनुप्रयोग हो, <coughs> जो ज्ञान बच्चे के अंदर है उसको बच्चा अप्लाई करना सीखे, तो ये तो हमें बिल्कुल ठीक लग रहा है। रटने याद करने के लिए तथ्यों की एक सूची दें, इससे समस्या समाधान का कौशल तो नहीं बढ़ेगा। छात्र को बोर्ड पर लिखी जानकारी की नकल करने का निर्देश दें, नकल करने से भी समस्या समाधान कौशल नहीं बढ़ने वाला। परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त करने के लिए विषय वस्तु पढ़ाएं, अच्छे अंक प्राप्त करने के लिए विषय वस्तु न पढ़ाएं, बच्चे को कुछ सीखने के लिए विषय वस्तु पढ़ाएं, तो ये भी गलत है। Right answer option number A ही रहेगा। बच्चों के सामने ऐसी परिस्थितियां बनाओ जिनमें जो ज्ञान बच्चों के अंदर है उसका प्रयोग हो रहा हो। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा कारक विद्यार्थियों की समस्या समाधान प्रक्रिया में बाधा डालता है? देखते हैं।
चयनित समाधानों के परिणामों की आशंका, लक्ष्यों को परिभाषित करना और समस्या का प्रस्तुतिकरण, कई संभावित समाधानों की खोज करना, या फिर सामग्री के पारस्परिक उपयोग पर स्थिरता। चलो अब ऑप्शन समझ लेते हैं। पहला ऑप्शन है कि आपने कुछ समाधानों का चूज करा, चुनाव करा। जैसे कोई भी एक समस्या थी, उस समस्या के आपने पाँच आंसर निकाले <coughs> या पाँच सॉल्यूशन निकाले। अब पाँच सॉल्यूशन के क्या क्या परिणाम होंगे अगर हम इस विधि से समस्या को हल करते हैं। तो ये तो ठीक ही बात है कि आप हर एक परिणाम को देख रहे हो करके क्या इससे क्या परिणाम निकलेगा, इस वाले सॉल्यूशन से क्या परिणाम निकलेगा। लक्ष्यों को परिभाषित करना, समस्या का प्रस्तुतिकरण। बच्चों के सामने पहले लक्ष्य बता दिए कि इस समस्या के समाधान से ये होने वाला है। जैसे कि आप बच्चों को लक्ष्य ये बता दिया कि जैसे ट्रैफिक है ना, ट्रैफिक की एक समस्या है। अब अगर ये ट्रैफिक की समस्या हल हो जाएगी तो एक तो पॉल्यूशन कम हो जाएगा, टाइम बचेगा, क्योंकि हर व्यक्ति टाइम पर घर पहुँच पाएगा या ऑफिस जा पाएगा या कहीं भी जा पा रहा है, वह समय पर पहुँच पाएगा, किसी को किसी प्रकार की समस्या नहीं होगी। ठीक, ये लक्ष्य हो गया। अब इसका आपने समस्या प्रस्तुत कर दी कि बताओ इसका समाधान कैसे निकालोगे, तो ये भी समस्या समाधान की प्रक्रिया में सही रहेगा। बच्चे इससे समस्या समाधान की प्रक्रिया को और अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। कई संभावित समाधानों की खोज, ये बिल्कुल ठीक है। समस्या समाधान की प्रक्रिया में कई संभावित समाधानों की खोज करना ही, खोज करना एक पॉजिटिव पॉइंट होता है। सामग्री के पारंपरिक उपयोग पर स्थिरता, देखिए यहाँ पर वर्ड जो आ गया स्थिरता और एक पारंपरिक उपयोग। पारंपरिक उपयोग मतलब ये नहीं है कि हमारे पूर्वज जो करते आ रहे हैं वही परंपरा है। पारंपरिक उपयोग का मतलब है कि एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल जो चलता है कि जैसे कि पेन होता है, पेन का प्रयोग सिर्फ लिखने में ही होता है क्या? लिखने के अलावा हम पेन का प्रयोग कहाँ कहाँ कर सकते हैं, ठीक है। और भी कोई भी चीज़ हो सकती है, जैसे कि आप आ, अच्छा मोबाइल फ़ोन की बात कर लेते हैं, ठीक। मोबाइल फ़ोन जो है, एक समय था जब मोबाइल फ़ोन का प्रयोग हम सिर्फ बात करने के लिए करते थे या एक दूसरे तक अपना संदेश भेजने के लिए प्रयोग करते थे। ये था मोबाइल फ़ोन का पारंपरिक उपयोग। लेकिन आज मोबाइल फ़ोन का उपयोग सिर्फ दो ही काम के लिए करते हैं क्या? आज मोबाइल फ़ोन का प्रयोग हम बहुत सारी चीज़ों के लिए कर सकते हैं। इंटरनेट के माध्यम से आजकल तो बैंक फंड ट्रांसफ़र जो है वह वह तक मोबाइल फ़ोन से संभव हो हो सका है। किस वजह से हो सका है? क्योंकि मोबाइल फ़ोन के हम पारंपरिक उपयोग पर स्थिर नहीं रहे, हमने उसकी लिमिटेशन बहुत ज़्यादा बढ़ा दी कि पहले सिर्फ बात हो पाती थी, फिर उससे मैसेज भेजना शुरू हुआ, फिर धीरे धीरे उसमें इंटरनेट कनेक्शन आना शुरू हुआ, सोशल मीडिया आया और अब बैंकिंग के सारे काम भी हमारे मोबाइल फ़ोन से ही हो जाते हैं।
तो राइट, तो बाधा क्या डालेगा? बाधा ये डालेगा कि आप किसी भी एक पॉइंट पर स्थिर हो गए। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, ये बाधा डाल रहा है, ये नेगेटिव पॉइंट है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, एक शिक्षक को उन गतिविधियों को बढ़ावा देना चाहिए जो हो। अब किस प्रकार की गतिविधियों को एक शिक्षक को बढ़ावा देना चाहिए? अस्पष्ट हो, अस्पष्ट गतिविधियों को शिक्षक क्यों ही बढ़ावा देगा? सांस्कृतिक रूप से उपयुक्त हो, बिल्कुल ठीक। अत्यंत जटिल हो, देखो थोड़ी जटिल ठीक है, लेकिन अत्यंत जटिल गतिविधि हम बच्चों को नहीं देते। अर्थहीन तो देंगे ही नहीं, तो right answer option number B रहेगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, विद्यार्थियों के अधिगम को सुसाध्य करने के लिए एक शिक्षिका द्वारा विद्यार्थियों को कक्षा चर्चा और अन्य गतिविधियों में भाग लेने से करना चाहिए। क्या दो ब्लैंक हैं, दो ऑप्शन है। अन्य रचनात्मक गतिविधियों में भाग लेने से हतोत्साहित करना चाहिए, हतोत्साहित नहीं करना। अर्थपूर्ण गतिविधियों में भाग लेने से हतोत्साहित करना चाहिए, हाँ ये ठीक है। नहीं नहीं, अर्थपूर्ण है, अर्थपूर्ण है तो ये गलत है। अर्थहीन होता तो ये सही हो जाता। सहयोगात्मक गतिविधियों में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, बिल्कुल ठीक। अर्थहीन गतिविधियों के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, ये गलत। तो राइट आंसर है रहेगा इसका ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट बढ़िया है, अगर किसी ने इस चीज़ को कभी पकड़ा पकड़ा नहीं है, कभी पढ़ने में नहीं आया तो उसके लिए बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। अधिसंज्ञान के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ठीक है, क्वेश्चन ऑप्शन नंबर ए, अधिसंज्ञान अपने ज्ञान पर मनन करने में मदद करता है। अधिसंज्ञान एक निचले क्रम का ज्ञान है। अधिसंज्ञान संज्ञान और अधिगम को नियमित करता है। अधिसंज्ञान सोच के बारे में सोच है। अधिसंज्ञान का अर्थ है कि आप जो सोच रहे हो उसके बारे में क्या विचार है, ठीक है, आपकी सोच के बारे में सोच ही अधिसंज्ञान होता है। तो अपनी सोच के बारे में सोच में आप अपने ज्ञान पर मनन करते हो, बिल्कुल ठीक। अधिसंज्ञान में संज्ञान और अधिगम को नियमित करता है, ये भी ठीक है। अधिसंज्ञान सोच के बारे में सोचे, ये भी ठीक। तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि हमसे नहीं पूछा था कौन सा कथन सत्य नहीं है, तो ये वाला कथन सत्य नहीं है। अधिसंज्ञान एक निचले क्रम का ज्ञान है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, ठीक है, उस उदाहरण को चुनिए जो आंतरिक प्रेरणा को दर्शाता है। दो प्रकार की प्रेरणा होती है।
एक होती है बाहरी प्रेरणा और एक होती है आंतरिक प्रेरणा, ठीक है। अगर कोई काम व्यक्ति अपनी रुचि से करता है, अपने ज्ञान की वृद्धि के लिए करता है तो आंतरिक प्रेरणा होती है। अगर कोई काम व्यक्ति पुरस्-, पुरस्कार के लिए करता है या दूसरों को दिखाने के लिए करता है तो वहाँ पर भारी प्रेरणा होती है, ठीक है। इसी से आप इसका सही उत्तर लगा दोगे। आंतरिक प्रेरणा को दर्शाने वाला कथन चुनाव करना है। रोशनी परीक्षा में अच्छे अंक के लिए परिश्रम कर रही है क्योंकि उसके माता-पिता ने उसे 90% से ऊपर अंक लाने पर घड़ी दिलाने का वादा किया। यह पुरस्कार के लिए काम चल रहा है तो ये हो जाएगी आपकी बाह्य प्रेरणा। रूमी अपना गृह कार्य पूर्ण कर रहा है क्योंकि उसके माता-पिता फिर उसे टीवी देखने देंगे, इसमें उसका फायदा हो रहा है तो भारी प्रेरणा। रोमा बहुत सी पुस्तकें पढ़ रही है क्योंकि रीडिंग स्टार बोर्ड पर अपना नाम ऊपर लाकर वे अध्यापिका की प्रशंसा पाना चाहती है, तो दूसरों को दिखाने के लिए कर रही है तो यह भारी प्रेरणा हो गई। अपनी परियोजना कार्य के लिए रवि विभिन्न स्रोत तलाश कर रहा है क्योंकि वह नई जानकारी लेने में रुचि रखता है। अपनी रुचि के लिए, अपने पसंद के लिए, खुद की खुशी के लिए या खुद के ज्ञान की वृद्धि के लिए जो काम किया जाता है वह आंतरिक प्रेरणा के अंदर आएगा। Right answer option number D. Question number thirty है, अच्छी स्मृति की विशेषताएं हैं। अच्छी स्मृति की क्या विशेषताएं हो सकती हैं? शीघ्र पुनः स्मरण, बिल्कुल ठीक, जल्दी से याद आ जाना। शीघ्र पहचान, जल्दी से आइडेंटिफाई कर लेना। अच्छी धारणा यानी कि काफ़ी लंबे समय तक भी आपकी दिमाग में बनी रहे, तो तीनों ही अच्छी स्मृति की विशेषताएं होती हैं। Right answer option number D हो जाएगा ये सभी। तो ये थे हमारे आज के पंद्रह क्वेश्चन। अगर आपने वीडियो को पूरा देखा है तो मैं आशा करता हूँ कि आपको बहुत कुछ समझ में आया होगा, कुछ ना कुछ नया सीखने के लिए मिला होगा। इसका पीडीएफ telegram चैनल पे शेयर कर दिया जाएगा। telegram चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने के लिए मिल जाएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करें। किसी भी प्रकार का डाउट रहे तो इसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।